हिंदुस्तान जिंदाबाद, हिंदुस्तान जिंदाबाद।
Gadar 2 film को ऑडियंस ने रिलीज होने से पहले ही ब्लॉकबस्टर बना दिया है। movie का ट्रेलर लोगों ने काफी पसंद किया और उन्हें पता है कि 11 अगस्त को तारा सिंह यानी कि sunny deol हथौड़े के साथ सिनेमा हॉल में आने वाले हैं। आइए जानते हैं क्या कारण है gadar 2 के ब्लॉकबस्टर होने का।
दामाद है वो पाकिस्तान का, दामाद है वो पाकिस्तान, इसमें लाहौर ले जाएगा, लाहौर ले जाएगा।
साल 2001 में जब sunny deol, ameesha patel और अमरीश पुरी की मुख्य भूमिकाओं वाली फिल्म gadar Ek Prem Katha cinema hall में रिलीज हुई थी, तब इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में इसने कई रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। ये फिल्म उस समय रिलीज हुई थी जब कारगिल वॉर के बाद देशभक्ति का जुनून सब पे था। sunny deol का तारा सिंह का एक जोरदार रोल, उनके डायलॉग्स हिंदुस्तान जिंदाबाद था, जिंदाबाद है और जिंदाबाद रहेगा काफी पॉपुलर हुआ था और इंडियन सिनेमा में उन्होंने काफी प्रभाव छोड़ा था। फिल्म की सफलता ने sunny deol की एक एक्शन हीरो के रूप में लोकप्रियता और बढ़ा दी और फिल्म इंडस्ट्री में उनकी स्थिति मजबूत कर दी थी। अब जबकि फिल्म का सीक्वल gadar 2 11 अगस्त को सिनेमा घर में रिलीज होने के लिए तैयार है, तो बड़ा सवाल यह है क्या फिल्म बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड तोड़ पाएगी या नहीं। फैंस तारा सिंह, सकीना और जीते की जोड़ी को सुपरहिट बता रहे हैं। ट्रेलर में हमें काफी कुछ देखने को भी मिला, जहां तारा सिंह इस बार अपने बेटे जीते के लिए पाकिस्तान में घुसते नजर आएंगे। वहीं उनके डायलॉग काफी प्रभावशाली लग रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि gadar Ek Prem Katha एक ब्रांड है और उसी का सीक्वल है gadar 2 और उसे देखने के लिए 11 अगस्त को दर्शकों में काफी उत्सुकता है। gadar Ek Prem Katha ने जो एक बेंचमार्क स्थापित किया है वह इंडिया सिनेमा के इतिहास में कभी भी कोई नहीं तोड़ सकता। रिलीज होने के सालों बाद भी ऑडियंस इसे उतना ही याद करती है और उसके गानों को आज भी दर्शकों ने अपने मनों पे संजोया है, जिसकी रील्स हमें यूट्यूब या फेसबुक पर देखने को मिल जाती है, जिसका गाना ऊर्जा काले कावा काफी हिट हुआ था। gadar के मूल कलाकार sunny deol और ameesha patel सीक्वल के लिए 11 अगस्त को लौट रहे हैं और ऑडियंस उन्हें एक बार फिर से पसंद करेगी या नहीं, आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। फिलहाल इस बार तारा सिंह अपने बेटे जीते को बचाने के लिए पाकिस्तान जाएंगे। रिपोर्ट्स की माने तो जीता पाकिस्तान जाता है और वहां उसको एक लड़की से प्यार हो जाता है। बाद में राजनीतिक परिस्थितियों के कारण उन्हें कैद कर लिया जाता है, जिसके बाद तारा सिंह पाकिस्तान आते हैं और अपने बेटे को बचाने के लिए काफी कुछ करते हैं। जब हाल ही में sunny deol और ameesha patel की फिल्म gadar 2 का गाना उड़ जा काले कावा रिलीज हुआ तो ऑडियंस को पुरानी यादें आ गई। तो ये सुनिश्चित करना मुश्किल होगा कि gadar 2 gadar Ek Prem Katha की तरह हिट होगी या फिर फ्लॉप। ये तो 11 अगस्त को ऑडियंस ही डिसाइड करेगी। आपका क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें।
लेकिन हमारा हिंदुस्तान जिंदाबाद था, जिंदाबाद है और जिंदाबाद रहेगा। हिंदुस्तान जिंदाबाद।